आज के टाइम पर हर कोई share market से पैसा कमाना चाहता है और ऐसा हो भी क्यों ना, क्योंकि अभी share market में बुल रन चल रही है, यानी निफ्टी फिफ्टी अपने ऑल टाइम हाई पर है। और जब बुल रन चल रही होती है तो सबसे ज्यादा इन्वेस्टर share market में आते हैं, क्योंकि हर कोई चाहता है कि stock market से पैसा कमाया जाए। और इसलिए अभी दिसंबर के महीने में भारत में सबसे ज्यादा रिकॉर्ड DEMAT ACCOUNT ओपन हुए हैं। और जब भी कोई नया व्यक्ति share market में पैसा कमाने के लिए आता है तो उसके सामने दो सवाल होते हैं कि investing की जाए या फिर trading, यानी पैसा लॉन्ग टाइम तक इन्वेस्ट किया जाए जहां पर हम कुछ अच्छी कंपनी के stocks को बाय कर लें और उन्हें लॉन्ग टाइम तक होल्ड करें ताकि हमारी वेल्थ करोड़ में बन जाए, या फिर किसी म्यूचुअल फंड में एसआईपी कर लें ताकि कुछ सालों बाद हमारे पास करोड़ों होंगे। या फिर वहीं पर कुछ लोग बोलते हैं कि कहाँ लॉन्ग टाइम तक वेट करेंगे कि तुम्हें तो trading करनी चाहिए जहां आप रोजाना पाँच से दस हजार रुपए कमा सकते हो। अब वेल share market से पैसा कमाने के लिए दोनों तरीके हैं। अब आप चाहे trading करो या फिर investing, बट इन दोनों को करने से पहले इनमें कितनी रिस्क होती है, कितना टाइम लगता है और कितना पैसा चाहिए होता है, इन सब के बारे में आपको पता होना चाहिए। और जब investing की बात होती है तो लोग हमेशा वॉरेन बफे का नाम लेते हैं कि उन्होंने कैसे ग्यारह की एज में investing शुरू कर दी थी और आज वो दुनिया के सबसे अमीर इंसानों की लिस्ट में आज भी शुमार हैं। और अगर आप दुनिया के सबसे अमीर लोगों की लिस्ट देखोगे तो वॉरेन बफेट आज भी पांचवें नंबर पर हैं और उनकी वेल्थ एक सौ छह बिलियन डॉलर है। तो वॉरेन बफे के बारे में तो हर कोई जानता है, बट क्या आपने दुनिया के सबसे मशहूर ट्रेडर का नाम सुना है? अगर नहीं सुना तो मैं बता देता हूँ। दुनिया के सबसे मशहूर ट्रेडर थे जेसी लिवरमोर। नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में एक बहुत ही बड़ा stock market क्रैश आया था, जिसे अब तक का सबसे बड़ा stock market क्रैश गिना जाता है। और नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में जेसी लिवरमोर ने शॉर्ट सेलिंग करके एक दिन में सौ मिलियन डॉलर कमाए थे। सौ मिलियन डॉलर को अगर आज की डेट में कन्वर्ट किया जाए तो वो होते हैं वन पॉइंट फाइव बिलियन डॉलर, यानी कि लगभग बारह हजार चार सौ पचास करोड़ रुपए। और ये सब उन्होंने एक ही दिन में कमाया था, वो भी trading करके। और उसके कुछ साल बाद उन्होंने trading करते हुए ही अपना सारा पैसा खो भी दिया। और नाइनटीन फोर्टी में उन्होंने एक होटल में अपने आप को गोली मार ली, क्योंकि उन्होंने अपने trading के रूल को फॉलो नहीं किया था। मतलब दुनिया का सबसे बड़ा ट्रेडर भी अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाया और trading के रूल्स को फॉलो नहीं कर पाने की वजह से इतना बड़ा लॉस ले लिया। इसलिए चाहे आप trading करो या फिर investing, आपको हमेशा कुछ बातों को अच्छे से ध्यान रखना है। तो अगर आप कंफ्यूज हो कि क्या किया जाए तो don't worry, आज आपको आपके सारे सवालों का जवाब मिलने वाले हैं। तो आज का ये वीडियो तीन पार्ट में डिवाइड होगा, जहां पहले पार्ट में हम trading और investing के डिफरेंसेस को जानेंगे, सेकेंड पार्ट में हम इनके रिस्क और रिवॉर्ड के बारे में जानेंगे, और थर्ड पार्ट में ये जानेंगे कि आपके लिए क्या बेहतर ऑप्शन हो सकता है। एंड I am sure इस वीडियो के एंड होने तक आप डिसाइड कर लोगे कि आपको trading करनी चाहिए या फिर investing. और आप investing करो या trading, दोनों ही कंडीशन में आपके पास एक DEMAT ACCOUNT जरूर होना चाहिए। तो अगर आपने अभी तक DEMAT ACCOUNT ओपन नहीं किया है तो फ्री में DEMAT ACCOUNT ओपन करने की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगी। आप वहां से जाकर अपना DEMAT ACCOUNT जरूर ओपन कर लें। तो चलिए समझते हैं पहले investing और trading के डिफरेंसेस को। दोस्तों, investing एक ऐसा तरीका है जहां पर आप किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करते हो और उसमें आप लंबे समय तक इन्वेस्टेड रहते हो, जैसे कि पांच साल, दस साल या फिर पंद्रह साल। जैसे कि ये निफ्टी फिफ्टी का चार्ट देखिए, इसमें आप देखोगे कि दो हज़ार आठ और दो हज़ार बीस में market क्रैश आया और share market नीचे गिर गया था।
बट ये सब शॉर्ट टाइम के लिए था। बट अगर आप शुरुआत से अभी तक देखोगे तो निफ्टी फिफ्टी हमेशा ऊपर ही गया है, इसलिए हो सकता है कि शॉर्ट टर्म में investing में शायद आपको प्रॉफिट ना देखने को मिले, लेकिन अगर आप लंबे टाइम तक के लिए इन्वेस्टेड रहते हो तो आपका ये ग्राफ हमेशा ऊपर ही जाता दिखेगा और लॉन्ग टर्म में आपको हमेशा फायदा ही होगा। इसलिए investing में लोगों को जिस भी कंपनी में इन्वेस्ट करना होता है उसका वो फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं, कंपनी की बैलेंस शीट पढ़ते हैं, वो कंपनी क्या काम करती है, कौन कौन से प्रोडक्ट बनाती है, इन सब के बारे में जानते हैं और कंपनी का रेवेन्यू कितना है, ग्रोथ कितनी है, ये सब देखते हैं। और जब इन्वेस्टर इन सब पे अच्छे से रिसर्च कर लेते हैं तो फिर जाके वो उस कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं। और क्योंकि उन्हें लंबे टाइम तक इन्वेस्ट करना होता है तो इन्वेस्टर को ज्यादा पैसा चाहिए होता है, तो वो लोग फालतू जगह पर खर्चा ना करके, जैसे नए ब्रांडेड कपड़े लेना, नया फोन ले आना, इन सब चीजों पर खर्चा नहीं करते, बल्कि धीरे धीरे करके कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं। क्योंकि investing का फायदा, ये यूं कहें कि कंपाउंडिंग का फायदा उन्हें तभी मिलता है जब वो उस कंपनी में पाँच साल, दस साल या कभी कभी पंद्रह बीस साल तक भी पैसे इन्वेस्ट करते हैं। अब वहीं अगर हम trading को देखें तो trading हमेशा शॉर्ट टर्म के लिए करी जाती है, जैसे दस दिन, पाँच दिन, एक दिन या कभी कभी तो लोग कुछ मिनटों में ही share को खरीद कर बेच देते हैं और उससे प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। trading में लोगों को ये फर्क नहीं पड़ता कि कंपनी क्या करती है, कंपनी में प्रॉफिट अर्न हो रहा है या फिर नहीं, कंपनी का मैनेजमेंट कैसा है। ट्रेडर को सिर्फ इस बात से लेना देना होता है कि एक ट्रेडर केवल सुबह उठता है और किसी भी share के प्राइस को ट्रैक करने लग जाता है। trading में भी investing की तरह ही stocks को सस्ते दामों पर खरीदना और महंगे में बेच देना यही करा जाता है। और जहां investing को लंबे समय तक के लिए किया जाता है, वहीं trading में यह सब शॉर्ट टर्म के लिए किया जाता है। trading में एक और कॉन्सेप्ट होता है जिसे शॉर्ट सेलिंग भी कहा जाता है। यहाँ पर लोग बेट करते हैं कि अगर इस stock की प्राइस नीचे जाएगा तो उन्हें प्रॉफिट होगा, मतलब शॉर्ट सेलिंग जब stock market नीचे गिरता है तो जाकर ट्रेडर को प्रॉफिट होता है। जहां investing में लोग कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं, वहीं trading में लोग टेक्निकल एनालिसिस करते हैं, जिसमें वो किसी भी कंपनी के चार्ट को, पैटर्न को नोटिस करते हैं और उसके हिसाब से बैट लेते हैं कि इस stock का प्राइस ऊपर जाएगा या फिर नीचे, और अपना प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। और trading कई तरह की होती है, जैसे पहली इंट्राडे trading, इसमें एक ट्रेडर stocks को एक ही दिन में बाय करके सेल कर देता है। दूसरा स्कैल्पिंग, इसमें एक ट्रेडर कुछ ही मिनटों में stocks को बाय करके सेल कर देता है और अपना प्रॉफिट बुक कर लेता है। तीसरा स्विंग trading, इसमें एक ट्रेडर stocks को बाय करके कुछ दिनों से लेकर कुछ हफ्तों तक होल्ड करता है और उसके बाद उसे बेच देता है। फोर्थ पोजीशन trading, इसमें एक ट्रेडर stocks को लंबे टाइम तक होल्ड करता है, यानी कि कुछ महीनों तक, और उसके बाद उन्हें सेल कर देता है। तो इसी तरह जहां investing कुछ सालों के लिए stocks को होल्ड करके उन्हें सेल करना होता है, वहीं trading कुछ मिनटों से लेकर कुछ महीनों तक stock को होल्ड करके और अपना प्रॉफिट कमाकर उन्हें सेल करना होता है। तो अब हमें trading और investing का डिफरेंस तो समझ आ गया है। तो अब देखते हैं दूसरा, रिस्क और reward in trading and investing. देखो दोस्तों, जहां बात होती है investing की, वहां हमें stocks को लंबे टाइम तक होल्ड करके रखना होता है। तो अगर आप अच्छे से फंडामेंटल एनालिसिस किया है, कंपनी के बारे में अच्छे से पढ़ा है, तो अच्छे चांसेस है कि आप एक अच्छा stocks पिक कर लोगे और लंबे टाइम तक अगर उसमें इन्वेस्टेड रहोगे तो आपको प्रॉफिट होगा। जैसे मान लो आज एक कंपनी में आप इन्वेस्ट करना चाहते हो जिसका नाम है एबीसी कंपनी, जिसका आज एक share की प्राइस है सौ रुपए और आप इसमें एक लाख रुपए लगाना चाहते हो, तो आपको इस कंपनी के एक लाख डिवाइडेड बाय हंड्रेड यानी कि एक हज़ार शेयर्स मिलेंगे। और यदि दस साल बाद इस कंपनी का एक share की प्राइस पाँच सौ रुपये हो जाती है तो जैसे कि आपने इस कंपनी की एक हज़ार शेयर्स ले रखे थे तो आपकी वेल्थ one thousand multiply by five hundred यानी कि हो जाएगी पाँच लाख रुपए। यानी कि आपकी एक लाख रुपए अगले दस साल में पाँच लाख रुपए हो चुके होंगे, जिसे कैपिटल एप्रिसिएशन कहा जाता है। वहीं कंपनियाँ कुछ ऐसी भी होती हैं जो आपको हर कुछ टाइम में जितना भी प्रॉफिट होता है, उसका कुछ हिस्सा दे देती हैं, जिसे डिविडेंड कहा जाता है। तो एक इन्वेस्टर को लंबे टाइम तक इन्वेस्ट रहने से दो तरह के फ़ायदे होते हैं, एक तो कैपिटल एप्रिसिएशन और दूसरा डिविडेंड के रूप में। बट ये सब तब है जब आप एक अच्छा stocks पिक करते हो। अगर आपने गलत stock चुन लिया तो आप कितने टाइम तक इन्वेस्टेड क्यों ना रहो, वो आगे जाकर ज़ीरो भी हो सकता है। तो ऐसा नहीं कि investing में आपको कभी भी लॉस नहीं हो सकता। साथ ही साथ investing में आपको 10-20 सालों के लिए इन्वेस्टेड रहना पड़ता है और बहुत ही कम इन्वेस्टर इतने लंबे टाइम तक डिसिप्लिन होकर इन्वेस्ट करते हैं। बट देखा जाए तो investing में रिस्क कम होता है क्योंकि लॉन्ग टर्म में stocks ऊपर जाएगा ही सही। और अगर बात करें trading की तो trading हमेशा शॉर्ट टर्म के लिए की जाती है और चाहे कंपनी कितनी भी अच्छी हो, उसका फ्यूचर ब्राइट ही क्यों ना हो, बट शॉर्ट टाइम में ये प्रेडिक्ट कर पाना कि उस stock का प्राइस ऊपर जाएगा या फिर नीचे, ये बहुत मुश्किल है। इसलिए trading में आपके पास एक अच्छी स्किल होनी चाहिए जिसमें आप चार्ट पैटर्न को रीड करके अच्छे से कैंडलस्टिक पैटर्न को समझ सको। और अगर आप ये अच्छे से कर लेते हो तो आप कम समय में या यूँ कहे कि कुछ घंटों में भी अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। बट जैसे कि मैंने बताया कि trading में आपकी स्किल्स काफी अच्छी होनी चाहिए, तो ऐसे में रिस्क काफी बढ़ जाता है। और सबसे बड़ी गलती जो ट्रेडर करते हैं वो अपने इमोशंस पर कंट्रोल नहीं रख पाते। इवन trading में एक रूल फेमस है जिसे 90 90 90 रूल कहते हैं। इसका मतलब 90% ट्रेडर अपना 90% पैसा पहले 90 दिन के अंदर ही गवा देते हैं। इसलिए trading में हमेशा रिस्क काफी हाई होती है। अब मान लो आपने एक ट्रेड लिया और आपने एक रूल बना रखा है कि जैसे ही मुझे 5% का लॉस होगा मैं निकल जाऊंगा और उस दिन ट्रेड नहीं करूंगा। अब मान लो आप ट्रेड लेते हो और stocks का प्राइस है सौ रुपए और वो नीचे गिरकर पंचानवे रुपए पर आ जाता है, यानी कि पांच परसेंट का लॉस। अब ऐसी सिचुएशन में आपके रूल के हिसाब से आपको निकल जाना चाहिए और ट्रेड को रोक देना चाहिए। बट हम इंसान हैं और इंसान अपने इमोशंस पर बहुत ही मुश्किल से कंट्रोल कर पाता है। तो अब आप क्या सोचते हो कि यार ऐसा करते हैं, थोड़ी देर और रुकते हैं, केवल अपना लॉस रिकवर कर लेते हैं, चाहे प्रॉफिट ना कमाऊं और लॉस रिकवर करके ट्रेड रोक दूंगा। और बस यही करने के चक्कर में वो 10 से 20% का लॉस खा बैठते हैं और उन्हें लगने लगता है कि क्या वो दस हजार लेके बैठा हूँ ट्रेड करने के लिए, ज्यादा से ज्यादा क्या हो जाएगा, दस हजार रुपए चले जाएंगे। आज आपके दस हजार गए हैं, कल ही उन्होंने दस हजार को रिकवर करने के चक्कर में बीस और जाएंगे और ऐसे करते करते trading उनके लिए एक बर्बादी का कारण बन जाती है। अब मान लो आपने एक लाख रुपए trading में लगाए और आपका पचास परसेंट का लॉस हो गया और अब आपके पास बचे हैं पचास हजार रुपए। तो अब इंटरेस्टिंग बात तो ये है कि आपको आपका लॉस रिकवर करने के लिए पचास परसेंट नहीं बल्कि सौ परसेंट रिटर्न कमाना होगा, तब जाकर आप अपना लॉस रिकवर कर पाओगे। तो trading में अगर आप अच्छे हो तो आप कम टाइम में अच्छा पैसा बना सकते हो, बट अगर आप सही नहीं हुए तो काफी पैसा कुछ दिनों में खत्म भी हो जाएगा। अब सवाल आता है कि आपको क्या करना चाहिए। वेल, पैसा दोनों ही तरीके से कमाया जा सकता है, चाहे trading हो या फिर investing. अब अगर मान लो आप फुल टाइम जॉब करते हो और आपके पास इतना टाइम नहीं है कि दिन भर बैठकर stocks को ट्रैक किया जाए, तो आपके लिए investing बेस्ट है। जरूरी नहीं कि investing के लिए आपको कोई stocks को पिक करना ही है। इवन अगर आप अच्छे से भी stock पिक भी नहीं कर सकते तो आप सिंपल से किसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हो, इवन इंडेक्स फंड में भी इन्वेस्ट कर सकते हो, जहां आपको 12 से तेरह परसेंट तक का रिटर्न मिल जाएगा। और आप हर महीने पाँच सौ, हज़ार, पाँच हज़ार जितना भी चाहे अमाउंट एक एसआईपी के थ्रू इन्वेस्ट कर सकते हो। बट आपको investing तब भी स्टार्ट करनी है जब आप लंबे टाइम तक उसमें इन्वेस्ट करना चाहते हो, जैसे कि दस साल या पंद्रह साल। अगर आप लंबे समय तक investing नहीं कर सकते तो आपका पैसा ग्रो होता नहीं दिखेगा। वहीं जब बात होती है trading की तो उसमें अक्सर लोग देखते हैं कि यार ना तो लंबे टाइम तक इन्वेस्ट करना है, कई लोग केवल कुछ घंटों में पैसा कमा लेते हैं, इसलिए लोग trading की तरफ ज्यादा अट्रैक्ट होते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि investing में बारह पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिलेगा और हम तो trading में बीस पच्चीस या कभी कभी तीस तीस परसेंट तक का रिटर्न ला सकते हैं और इसी चक्कर में trading में लग जाते हैं। बट आपको पता होना चाहिए कि trading में प्राइस ही भगवान है और आपको हर टाइम प्राइस पर नजर रखनी पड़ती है। आप सुबह से लेकर शाम तक जब तक market ओपन रहता है अपने कंप्यूटर के सामने बैठे रहते हो, और तो और trading में रिवॉर्ड ज्यादा है तो रिस्क भी उतना ही ज्यादा। इसलिए अगर आप ये सारा risk tension full time trading को नहीं दे सकते तो आपको trading नहीं करनी चाहिए। और अगर आप बिगिनर हो तो फिर तो आपको trading से बिल्कुल दूर ही रहना चाहिए, क्योंकि लोग सोचते हैं कि trading करके पहले एक हज़ार कमाऊंगा, फिर दस हज़ार, फिर एक लाख, बट ऐसा होता नहीं है। सबसे पहले आपको investing पर ध्यान देना है, stock market को समझना है, क्योंकि trading भले ही अट्रैक्टिव लगे बट जब आप trading करते हो तो उसमें बहुत सारे इमोशंस जुड़े होते हैं और आपको काफी नुकसान भी हो सकता है। इससे पहले investing के जरिए stock market को समझो और जब आप trading की शुरुआत करो तो बहुत ही कम पैसे से शुरुआत करना, क्योंकि अगर आप उन पैसों को trading में गवा भी दो तो आपको दुख ना हो। इसलिए वही चीज चुनो जो आपकी पर्सनैलिटी को सूट करे। तो I hope कि आपको trading और investing का कंसेप्ट समझ आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से लोगों तक share करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।